Hello friends, my name is Ajit and welcome back to Mechanical Adda online learning platform. So कैसे हो आप लोग? होप करता हूँ अच्छे होंगे। सो, जैसा कि आप जानते हो कि VSSC, ISRO VSSC जिसका exam date for the post of technical assistant, scientific assistant and technician. So आपके जितने भी डिप्लोमा बीएससी के पोस्ट हैं उसका एग्ज़ाम डेट 30 जुलाई को है और जितने भी आईटीआई के पोस्ट हैं उसका 20 अगस्त को है। तो जैसा कि आप जानते हो कि टेक्निकल असिस्टेंट पोस्ट के लिए अभी से आपके अराउंड सत्ताईस अट्ठाईस दिन रह गए हैं, आज दो तारीख है। तो एक ट्वेंटी फाइव डेज़ का स्ट्रैटेजी लेके आया हूँ। बहुत सारे मैसेज आए, आपकी रिक्वेस्ट आए, तो इसमें हम बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे आप जो है वो टारगेट कर पाओगे, क्या-क्या प्लान होने चाहिए, कहाँ से क्या पढ़ना है, कौन सा सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट है, कौन सा सब्जेक्ट लेस इंपॉर्टेंट है, ठीक है, किस पे कितना फोकस करना चाहिए, प्रैक्टिस कहाँ से करना चाहिए प्रीवियस ईयर, और यूट्यूब के अभी जो है अपकमिंग शेड्यूल के बारे में डिस्कस करूँगा, ठीक है, और नए बैचेस के बारे में सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सो, जो है सबसे इम्पॉर्टेंट है study plan, important subject, previous year analysis. तो ये दो चीज़ें मैं काफ़ी डिटेल में आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो चार जुलाई यानी कि परसों से दो बजे जो है यूट्यूब पे क्लासेस स्टार्ट होंगे। आ, पहले जो सेशन होगा उसमें हम क्या-क्या कराने वाले हैं वो बता देता हूँ। पहले जो स्टार्ट होगा चार जुलाई से वो आपके वीएसएससी के, वीएसएससी के मैथ और एप्टीट्यूड का, मैथ एंड एप्टीट्यूड का जो प्रीवियस ईयर है, ठीक है ना, वो स्टार्ट होगा पीवाईक्यू, ठीक है, 2012 से लेके 2021 तक लास्ट पेपर हुआ था वीएसएससी का जो है वो 2021 तक का, ठीक है, 21 तक का पेपर हुआ था आपका, ये पूरा का पूरा हम डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद ये फिनिश हो जाएगा तो वीएसएससी का, ठीक है, ये सभी ब्रांच के लिए होगा, ये ऑल ब्रांच, इसमें मैं सिर्फ Mechanical का ही नहीं आपके सभी ब्रांच का पेपर कराने वाला हूँ, ठीक है। मैथ आपका हर ब्रांच में आता है, electronics, electrical, computer science, automobile, mechanical, सभी ब्रांच का जो है वो ईयर वाइज 2021 से स्टार्ट करेंगे डिक्रीजिंग ऑर्डर में, और ये करेंगे। इसमें जितनी क्लासेस लगेंगी अराउंड उस हिसाब से, और ये फिनिश हो जाएगा तो वीएसएससी का Mechanical का पीवाईक्यू मैं कराने वाला हूँ, ठीक है। तो ये भी आपका 2021 से लेके 2012 तक का, ठीक है, सारे पेपर का लाइव क्लास होगा। तो ये हो गया आपका चार जुलाई से दो बजे होगा शेड्यूल। किस दिन क्या होगी वो आपके यूट्यूब पे लाइव सेक्शन में जाके शेड्यूल में देख पाओगे। और दूसरा अपडेट ये है आपका कि इसके अलावा जो है वो आपका, अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो नेक्स्ट जो है वो आपका पाँच जुलाई से ऐप के ऊपर जो है वो शाम के छः बजे से जो है रिवीजन और आपका प्रैक्टिस, ये दो चीज़ें होंगी, ठीक है। तो ये बैच है, ठीक है, और बैच जो है वो पाँच जुलाई से स्टार्ट होगा। तो इसमें आपके क्या-क्या होने वाले हैं, यहाँ पे मैंने पूरा शेड्यूल रखा हुआ है। तो सबसे पहले सब्जेक्ट वाइज जो है वो आपके रिवीजन और साथ में आपके थ्योरी और न्यूमेरिकल दोनों के प्रैक्टिस होंगे। क्विक रिवीजन होगा जिसमें आपके कॉन्सेप्ट और आपके जो फॉर्मूला है ये सारी चीज़ें रिवीजन होगी। तो ये जो है वो आपका बैच ज्वाइन कर सकते हो। इसके लिए मिनिमम प्राइस रखा हुआ है ओनली थ्री हंड्रेड रुपीज़। तो ऐप आपको डाउनलोड करना है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ से इसको ज्वाइन कर सकते हो। तो दो अपडेट आपके लिए हो गए, एक तो यूट्यूब पे आप फ्री क्लासेस ज्वाइन कर सकते हो और ये जो है आपका ऐप पे मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपका पाँच जुलाई शाम के छः बजे पूरा का पूरा शेड्यूल है, ठीक है। पाँच जुलाई से लेके पूरे पच्चीस जुलाई, बीस दिन का शेड्यूल है। उसके बाद तो ट्रैवलिंग आपका स्टार्ट हो जाएगा वी एस एस सी के लिए, ठीक है। इसके बाद जो है वो अगर हम कुछ इम्पोर्टेंट डिस्कस करें एग्ज़ाम से पहले, तो I know जब भी कोई भी एग्ज़ाम डेट आता है तो अचानक से आपके ऊपर जो है वो बहुत सारे स्ट्रेसेस होने लगते हैं कि कैसे किया जाए, इतना सारा, बहुत ज़्यादा बच्चे, ये मैंने देखा हुआ है कि बहुत ज़्यादा आप लोग सोचते हो, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा तो इम्पोर्टेंट है आपको ओवर थिंकिंग नहीं करना एग्ज़ाम से पहले, जितना हो सके आप वर्क पे यानी पढ़ाई पे फोकस करो, रिवीजन, ये सारा प्लान अभी मैं बताने वाला हूँ आपको, ठीक है ना। तो ध्यान देना है कि ओवर थिंकिंग करोगे तो आपको स्ट्रेस होगा और ठीक है, स्ट्रेस होगा तो फिर आपके मार्क्स जो है वो, मार्क्स क्या होंगे, आपके मार्क्स जो है वो कम आने वाले हैं, ठीक है। तो आप जो है बेटर होगा कि पढ़ाई पे फोकस करो, ओवर थिंकिंग नहीं करना है, ठीक है ना। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ इसलिए बता रहा हूँ कि जितना आप सोचोगे कि ये करूँ वो करूँ कैसे करूँ ना करूँ, तो ये बहुत सारा चीज़ सोचना नहीं है, बस पढ़ना है आपको, ठीक है। कौन सी चीज़ पढ़ना है, क्या पढ़ना है, वो मैं अभी बताने वाला हूँ आपको, ठीक है ना। अब इसके बाद अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट आपके, तो यहाँ से जो है वो टारगेट क्या होना चाहिए, सबसे इम्पोर्टेंट ये है आपका कि यहाँ पे आपका क्या टारगेट होना चाहिए, ठीक है। तो देखो अभी तक जितने भी इसरो के जैसे जैसे एग्ज़ाम हुए हैं, स्पेशली अगर मैं वीएसएससी का बात करूँ तो स्किल टेस्ट के लिए, ठीक है ना, स्किल टेस्ट के लिए जो आपके कट ऑफ जाता है, मैं जनरल एस्पेक्ट में बात करूँगा सभी ब्रांच के लिए, ठीक है ना, जनरल एस्पेक्ट में बात करूँगा। और फाइनल कट ऑफ क्या जाता है, ठीक है ना, फाइनल कट ऑफ क्या जाता है, तो ये एक ओवरव्यू दे दूंगा तो आपके लिए काफ़ी बेस्ट रहेगा। तो परसेंटेज बता रहा हूँ, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे होता है, पेपर हार्ड आता है तो थोड़ा पर कम जाता है, पेपर अगर थोड़ा सा आसान आता है यानी इजी टू मॉडरेट आता है तो कट ऑफ ज़्यादा जाता है। तो स्किल टेस्ट के लिए आपने देखा होगा कि 80 टू 85% मार्क्स, ठीक है ना, 80 टू 85% मार्क्स आपके जो है वो यहाँ पे 80 टू 85% मार्क्स जो है वो स्किल टेस्ट का कट ऑफ जाता है। हर ब्रांच का वेरी करता है, अगर मेन ब्रांच देखें Mechanical इलेक्ट्रॉनिक्स तो इतना जाता है, आप देख सकते हो कट ऑफ का वीडियो मैंने डाल रखा है। और फाइनल कट ऑफ जो है ये 85 से ऊपर भी चला जाता है, ठीक। तो यहाँ पे जो है वो 85 से 90% तक, ठीक है, 85 से 90% तक। तो उसी हिसाब से अगर आपको फाइनल कट ऑफ में आना है तो 85% ले लो, ठीक है ना, 85% ले लो तो देख सकते हो 68 मार्क्स होगा और 90 अगर 72, तो आपको बस टारगेट मैं ये बता रहा हूँ कि 70 प्लस का टारगेट रखना है, ठीक है ना, 70 प्लस मार्क्स आपको ला, लाने के लिए टारगेट रखना है। एक टारगेट फिक्स कर लिया, उसी हिसाब से अभी जो टाइम बचा है उसमें तैयारी करनी है, ठीक है। जब टेस्ट सीरीज लगाओगे तो फुल टेस्ट सीरीज में, टेस्ट सीरीज में मान लो अभी आज आपने टेस्ट दिया और उसमें आपके मार्क्स कम आए, 70 से कितना कम आए उस पर फोकस करो और उसको इम्प्रूव करने के लिए क्या-क्या चाहिए उस पर वर्क करना होगा, ठीक है। तो ये 70 मार्क्स आउट ऑफ 80 है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पहला चीज़ फोकस करना है, ठीक है। एक टारगेट रहेगा तो उस हिसाब से आप काम करोगे, अगर टारगेट नहीं रहेगा तो फिर आपका दिमाग जो है वो फोकस नहीं होगा एग्जाम पे पूरी तरह, ओके। तो ये हो गया आपका। अब अगर हम आगे की बात करें, ठीक है ना, अगर हम आगे की बात करें तो नेक्स्ट हो गया कि स्टडी प्लान कैसे बनाएं, ठीक है। तो 25 दिन का मैंने बताया कि 25 दिन के हिसाब से अभी आप 26-27 को आप लोग टिकट बुक करोगे जाने के लिए, तो अभी से लेके आप अराउंड 25 जुलाई 26 जुलाई तक का आपका शेड्यूल होगा। तो सबसे पहले तो आप पूरे ये 25 दिन का एक शेड्यूल बना लो, ठीक है ना। एक क्या करना है, दो टाइप का शेड्यूल बनाना है। एक तो आपको क्या करना है कि पूरे के पूरे आप जो है वो 25 दिन का दो टाइप का शेड्यूल बनाना है। एक तो पूरे 25 दिन में आपको किस दिन क्या करना है, ये एक ओवरव्यू जो है वो टाइम टेबल बनाना है, ठीक है। और फिर एक आपको डेली बेसिस पे, डेली बेसिस पे लाइक कि मान लो कल से स्टार्ट कर रहे हो तो कल आपको क्या-क्या करना है पूरे दिन में, कल आपको क्या-क्या करना है, क्या-क्या पढ़ना है, तो ये टाइम टेबल जो है वो डेली, डेली टारगेट, ठीक है ना, डेली टारगेट बनाओ तो ये बहुत काम करता है, ठीक है। अगर आप 100% पूरा भी नहीं करते हो तो एटलीस्ट 70% भी करोगे तो एटलीस्ट आपको लगेगा कि हाँ आप कर रहे हो, धीरे धीरे अचीव कर पाओगे, और थोड़ा बहुत जो है वो अगर आपका कम होता है तो वो मैनेज कर पाओगे। तो ये चीज़ करना है स्टडी प्लान में जो है। और इसमें जो है वो 25 दिन में आपका 15 डेज़ में, 15 डेज़ में एक डिवाइड करो और दूसरा जो है वो आपका 10 डेज़, ठीक है। ये 15 डेज में कंप्लीट आपको रिवीजन करना है। कंप्लीट जो है वो क्या करना है आपको, पूरा फुल सिलेबस का रिवीजन करना है, कंप्लीट रिवीजन, ओके। जो भी आपका कुछ बचा हुआ है उसको फास्ट मोड में करना है, ठीक है। और बहुत सारे बच्चे पूछेंगे कि हाँ सर अभी मेरा कुछ कुछ पोर्शन बाकी है या सिलेबस बहुत टाइम से जो है वो अच्छे से रिवाइज नहीं किया, तो उसके लिए देखो आप बैचेज हैं, रिकॉर्डेड बैचेज हैं, लाइव बैचेज हैं, तो रिकॉर्डेड बैचेज ज्वाइन कर सकते हो जो क्रैश कोर्स के फॉर्म में है, ठीक है। स्पेस बैच है इंग्लिश मीडियम के लिए और आपका अंतरिक्ष बैच है हिंदी मीडियम के लिए, Mechanical का और इलेक्ट्रॉनिक्स का भी अवेलेबल है आपका, तो वो ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें कंप्लीट रिवीजन करना है, सब्जेक्ट वाइज आपके टेस्ट सीरीज लगाने हैं। टेस्ट सीरीज Mechanical का लॉन्च हो चुका है, सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज लगाने हैं, ओके। सब्जेक्ट वाइज जो है वो टेस्ट सीरीज लगाने हैं और किसी भी बुक से आपको प्रैक्टिस करना है। अभी मैं आगे बताऊंगा थोड़े बहुत बुक्स के बारे में, अभी टाइम टेबल पे फोकस करते हैं। तो ये चीज़ करना है और यहाँ पे आपको साथ में आपको शॉर्ट नोट्स भी बनाने हैं, ठीक है। फॉर्मूला नोट्स कह सकते हो, स्पेसिफिकली कुछ कुछ कॉन्सेप्ट भी ऐड होने चाहिए, तो आपको माइक्रो नोट्स कह सकते हो या फॉर्मूला नोट्स कह सकते हो, ठीक है। ये आपको ये लास्ट टेन डेज में काम आएगा, तो ये आपका फॉर्मूला नोट्स जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। फिर लास्ट के टेन डेज में क्या करना है, फुल मॉक लगाने हैं, फुल मॉक, ठीक है। सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज जब लगाओगे तो क्या दिक्कत आ रहा है, वो मिस्टेक कहाँ कर रहे हो, उस पर वर्क करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। फिर लास्ट टेन डेज में फुल मॉक्स लगाने हैं और रिवीजन जो है वो जितना भी आपने पढ़ा वो दोबारा से क्विक रिवीजन करना है, स्पेशली आपके फॉर्मूला नोट्स हो गए। और सबसे ज़्यादा है इसमें एक और चीज़ है कि न्यूमेरिकल ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने हैं, क्योंकि न्यूमेरिकल का जो है वो पहले पंद्रह दिन में ट्राई करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा न्यूमेरिकल करो, ठीक है। तो न्यूमेरिकल भी जो है वो उस पर फोकस करना है, ठीक है। तो फुल मार्क्स हो गया, रिवीजन हो गया आपका, फॉर्मूला नोट्स का रिवीजन हो गया, और उसके अलावा जो है वो जहाँ जहाँ मिस्टेक्स हो रहे हैं उस चीज़ पे भी फोकस करना है आपको, ठीक है। तो ये आपके हो गए एक प्लान और उस हिसाब से जो है आपको चलना है यहाँ पे, ठीक है। तो इसके अलावा अगर हम बात करें, इसके अलावा आपको आ, क्या-क्या चीज़ आ, करना चाहिए, इस चीज़ ये ज़रूर आप पूछोगे, ठीक है ना। तो इसके अलावा मैं अगर बात करूं नेक्स्ट, तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देता हूं कि कौन कौन सी चीज़ पढ़नी है, ठीक है। सब्जेक्ट के बारे में तो बता दिया, अब बात करते हैं प्रीवियस ईयर के बारे में, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर में सबसे पहले इसरो के जितने भी पेपर हैं इंक्लूडिंग वीएससी, वीएसएससी, बाकी सेंटर के भी करने हैं, ठीक है। तो इसरो के टीए के पीवाईक्यू सारे लगने चाहिए आपसे, और भी जितने भी, ठीक है ना, और भी जितने भी पीवाईक्यू हैं ठीक है ना, जैसे कि आपका एसएससी जेई या जितने भी डिप्लोमा लेवल एग्ज़ाम के हैं, एसएससी जेई हो गया या ए जेई एग्ज़ाम के जितने भी हैं, ठीक है। बुक्स अगर मैं बात करूँ प्रैक्टिस के लिए तो बुक्स बहुत सारे हैं, तो जिसमें ज़्यादा लेटेस्ट क्वेश्चन है मैक्सिमम तो वो एक आपकी वाईसीटी की पब्लिकेशन की ए जेई की है, ठीक है ना। तो ए जेई दो अलग अलग चार वॉल्यूम में होगी बुक, तो उसमें से आप जेई वाला प्रेफर कर सकते हो, अगर ए वाला है तो ए कोई भी है, ठीक है, तो इसमें से लगा सकते हो, ओके। और इसमें ध्यान रखना है मिस्टेक्स होते हैं तो उस पर भी ध्यान रखना है कि कई गलत आंसर होते हैं तो वो उसको स्पॉट करना ज़रूरी है, ओके। और उसके बारे में अगर बात करें, जहाँ भी आपके मिस्टेक्स हो रहे हैं ना, वो आपको नोट करके रखने हैं। जहाँ भी आप न्यूमेरिकल में गलती कर रहे हो या कॉन्सेप्ट में कर रहे हो तो क्यों हो रहा है वो मिस्टेक जो है वो उस पर वर्क करना है और नोट करके रखना है। मिस्टेक जो है वो नोट करके रखना है या हाईलाइट करके रखना है, ठीक है, और उसको इम्प्रूवमेंट करना है, ठीक है। तो ये आपके इम्पोर्टेंट चीज़ है कुछ। और इसके अलावा जो है वो इसके अलावा जो है वो आई थिंक इतना कर लोगे तो काफ़ी बेटर रहेगा, ओके। इतना कर लोगे, बस टाइम टेबल जो बताया वो आपसे फॉलो होना चाहिए, ठीक है। टाइम टेबल जो है वो आपसे फॉलो होना चाहिए। अब हम बात करेंगे प्रीवियस ईयर एनालिसिस यानी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स के बारे में, ठीक है। प्रीवियस ईयर एनालिसिस यानी कि इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट के बारे में। तो देखो अभी ये Mechanical का है, इलेक्ट्रॉनिक्स का मैं टेलीग्राम पे शेयर करूँगा, मैं डिस्कस तो नहीं करूँगा, ठीक है। Mechanical में मैं पूरा हर एक चीज़ डिटेल में जो आपके इलेक्ट्रॉनिक्स के होंगे उसके लिए पीडीएफ आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा। सिलेबस ऑलरेडी आपको मिला हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं Mechanical का डिस्कस करूँगा, ओके। तो Mechanical की बात करें तो आप एक चीज़ नोटिस करोगे लास्ट के थ्री इयर्स में, ठीक है, लास्ट के थ्री एग्जाम्स जो हुए हैं वीएसएससी के, उसमें मैथ और एप्टीट्यूड का काफ़ी क्वेश्चन, इवन ऑफलाइन हुआ था ये ये लास्ट वाला आपका सिर्फ ऑनलाइन है, तो पंद्रह क्वेश्चन आए थे मैथ से, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एवरेज जो है वो दस क्वेश्चन है, तो अस्सी में से दस क्वेश्चन काफ़ी मायने रखता है, तो इसको आपको टॉप पे रखना है। दूसरा सब्जेक्ट है इंजीनियरिंग मैकेनिक्स, इस ये देख सकते हो कैसे इसका वेटेज है आठ, सत्रह और पंद्रह। ये नीचे वाले जो हैं वो ऑनलाइन एग्जाम का है और ब्रैकेट में जो दिया हुआ है वो नंबर ऑफ न्यूमेरिकल्स क्वेश्चन है, ठीक है। और उसके अलावा जो इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है जैसे कि एफएम हो गया और सोम हो गया, थर्मोडायनेमिक्स हो गया, ये जितने भी मैं ब्लॉक्स में घेर रहा हूँ ना, ये इनके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ठीक है। और प्रोडक्शन और इंडस्ट्रियल हो गया, और एमडी का बस लास्ट टाइम जो है वो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आया था, उससे पहले इतना क्वेश्चन नहीं आया हुआ, सिर्फ दो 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 ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। तो इसके अलावा H M T A applied thermal में आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा कम वेटेज है। ई डी में भी कभी पूछा जाता है, कभी नहीं पूछा जाता है, और कभी-कभी कुछ अलग भी क्वेश्चन आ जाते हैं जनरल साइंस से, कुछ, कुछ केमिस्ट्री से क्वेश्चन, तो ऐसे होता है। कभी इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स से भी एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं। तो देखो उसके पीछे तो आप भाग नहीं सकते हो, लेकिन जो आपका ये सिलेबस है उस पर आपको फोकस करना है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसमें इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट क्या रहेगा, उसी हिसाब से प्रीवियस ईयर के हिसाब से ये आपका एनालिसिस कर रखा है, ये आपका प्रीवियस ईयर के हिसाब से किया हुआ है। अगर मैं बात करूँ मोस्ट इम्पॉर्टेंट में तो मैकेनिक्स को टॉप पे रखा हुआ है, मैथ्स एंड एप्टीट्यूड हो गया, सोम हो गया आपका, fluid mechanics, hydraulics, production material science, TOM, thermodynamics, design, ठीक है। प्रीवियस ईयर जब आप करोगे, अगर आपको कौन से सब्जेक्ट में क्या आइडिया है, कौन सा आपका वीक है कौन सा नहीं, तो प्रीवियस ईयर करो तो कुछ पार्ट होते हैं किसी सब्जेक्ट के। मान लो मैकेनिक्स में हो सकता है कि दस चैप्टर हैं तो पाँच आपको अच्छे से आते होंगे, पाँच नहीं आते होंगे, तो वो नहीं आते उन पे ज़्यादा टाइम स्पेंड करो। ऐसे ही हर सब्जेक्ट में जो सब्जेक्ट के अंदर कुछ मुश्किल टॉपिक्स होंगे जिससे क्वेश्चन आते हैं ज़्यादा, तो उस पर ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करना है। वैसे ही आपके लिस्ट इंपॉर्टेंट में बात करें तो इंडस्ट्रियल से क्वेश्चन आते हैं दो तीन, ठीक है। पावर प्लांट से कभी-कभी आता है, ये आपको मैंने एनालिसिस में दिखा है। हीट ट्रांसफ़र हो गया, आईसी इंजन, आरएसी कभी-कभी आता है, कभी नहीं भी आता है इनसे। इंजीनियरिंग ड्राइंग में भी वैसी है, ठीक है। तो ये लिस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको मिस नहीं करना, क्योंकि आपको अगर सेवेंटी प्लस मार्क्स लाना है तो करना पूरा होगा। बस इस पे आपको टाइम कम देना है, ठीक है, इस पे आपको टाइम कम देना है, इन पे आपको ज़्यादा टाइम देना है, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन यहाँ से ज़्यादा आ रहे हैं, ठीक है। Number of question almost eighty five percent to ninety percent question आपके इस पार्ट से आ रहे हैं और बाकी के टेन परसेंट इस पार्ट से आ रहे हैं, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। तो आई होप यहाँ से ये आपको एक पूरा का पूरा आइडिया लग गया होगा, ठीक है। बाकी जो है वो यूट्यूब पे जो है चार जुलाई से मैथ के लिए स्टार्ट करेंगे, जो सबके लिए होगा। और उसके अलावा जो है वो आपका आ, जो BOOSTER BATCH है, वी एस एस सी का BOOSTER BATCH, उसमें हम कॉन्सेप्ट, न्यूमेरिकल सारी चीज़ें, फॉर्मूला, रिवाइज, रिवीजन के साथ प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो वो पाँच जुलाई से ऐप पे स्टार्ट होगा, तो वो आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो इसके अलावा अगर आपके कोई भी क्वेश्चन होता है तो वो आप पूछ सकते हो। बाकी जो है वो ऐप ओपन करोगे तो ये सारे डिटेल्स अवेलेबल रहेंगे। टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हो। अभी रिसेंट जो BOOSTER BATCH है ये है। उसके अलावा जो है वो आप लोग अगर आपको शॉर्ट में क्रैश कोर्स ज्वाइन करना है तो ये आपके क्रैश कोर्स में जाएंगे, सैटेलाइट बैच, अंतरिक्ष बैच। इसमें आपको सारी चीज़ें आपको कम टाइम में इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है वो एक क्रैश कोर्स के फॉर्म में कराया हुआ है, तो ये आप ज्वाइन कर सकते हो। बाकी कोई भी डाउट होता है तो WhatsApp पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो, ठीक है। सो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thanks for watching.